प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने ED को पूरे देश के सामने मजाग बना दिया है अब ED का कहीं छापा पड़ता है तो लोग भेडिया आया भेडिया आया वाली कहानी याद करते हैं लेकिन नरेंद्र मोदी जी आपका चेहरा पूरे देश के सामने बेनकाब हुआ है पूरे देश में एक एक ध्रस्टाचारी को चुन-चुनकर मोदी जी ने भारती जन्ता पार्टी में शामिल किया लेकिन दुर्भाग इसे उनका वो मोदी वासिंग पाउडर दिल्ली में फेल हो जा रहा है कल एडी ने कई टीवी चैनल्स के उपर एक ब्रेकिंग निउट चलवाई और वो जैसा के हम सारे लोग जानते हैं कि मोदी सरकार के द्वारा प्रायूजित पी-मो के द्वारा प्रायूजित ब्रेकिंग निउज टीवी चैनल्स को दी जाती है और चलवाई जाती है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने ईडी को पूरे बेश के सामने मजाग बना दिया है अब ईडी का कहीं छापा पड़ता है तो लोग भेडिया आया भेडिया आया वाली कहानी याद करते हैं लोग ये मानते हैं कि अगर ईडी का छापा पड़ा है, सीबिया का छापा पड़ा है तो इसका मतलब कहीं न कहीं किसी राजनीतिक विरोधी को दबाने की कोशिज भारती जनता पार्टी की ओर से होगी और ये कोई बात मैं हवा में नहीं कह रहा हूँ कि किसी गुस्से में भी नहीं कह रहा हूँ बलकि प्रमान सहीत ये बात कह रहा हूँ मैंने 2014 से लेके 2023 तक के आगड़े आप लोगों के सामने रखे थे कि किस तरह से चायबो हेमंत विश्यु सर्मा हो सुवेंदू अधिकारी हो, मुकुल राय हो यदुरप्पा हो, सिवराज सिंग हो, रेड़ी ब्रदर्स हो अजीत पवार हो, छगन भुद्बन हो, हसन मुस्रिफ हो कितने सारे नाम जिन लोगों के उपर नारायन राने हो जिन लोगों के उपर EDCBI के छापे पड़ रहे थे उनके उपर जाज चल रही थी और मोदी वासिंग पाउडर से धुल कर उनको राजा हरीश्चन बनाने का काम किया पूरे देश में एक-एक ध्रस्टाचारी को चुन-चुन कर मोदी जी ने भारती जन्ता पाटी में शामिल किया लेकिन दुरभागे से उनका वो मोदी वासिंग पाउडर दिल्ली में फेल हो जा रहा है तो जबरन फरजी तरीके से मन गणन तरीके से मुकदमा बनाने की कोशिस एडी के द्वारा की जा रही है और यह सब कुछ भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के इशारे पर हो रहा है तथा कथित शडाब घोटाला हम लग सुरू से कहते आ रहे हैं आब आदमी पाटी सुरू से बात कह रही है कि दरसर शडाब घोटाले जैसी कोई चीज नहीं सर पे पत्थर मारने का काम बीजेपी कर रही है और सर पे पत्थर मरवाने का काम इडी से करवा रही है निकलना कुछ नहीं है 14 घंटे मनिश्य सौधिया के घर मोदी जी ने छापा मरवाया कुछ नहीं निकला गाव में छापा मरवाया कुछ नहीं निकला बैंक का लॉकर चेक करवाया कुछ नहीं निकला की डफ्तर दिल्ली सरकार में जोंकाथ उसको चेक करवाया कुछ नहीं निकला को अभी कल उन्हों में breaking news चलवाई 52 करोल की संपत्ती पकड़ी गई 52 करोल की शंपत्ती पकड़ी गई सारे लोग हैरान हो गए कि ये बावन करोन की संपत्ती कहां पकड़ी गई तो ये किस प्रकार का हतासा में निरासा में पत्थर पे सर फोड़ने का काम E.D. कर रही है मोदी जी के इसारे पे ये मैं आपको बताना चाहता हूँ ये तो पहली बात E.D. के काज़ात हैं जो उन्ने सीच किया है उसको आप देख चुके होँगे एक पांच लाख रुपए का फ्लेट है जो 2005 में खरीदा गया था एक 65 लाख रुपए का फ्लेट है जो 2018 में खरीदा गया था और एक सेलरी एकाउंट है जिसमें 11 लाख रुपए था है आप कल्पना कीजिए कि सेलरी एकाउंट जहां पर लोगों की तंखा आती है उस एकाउंट को ED सीच कर रही है जिसका कोई लेना देना नहीं है शराब गोटाले से 2005 के फ्लैट को सीच कर रही है जिसका कोई लेना तब कभी वो मंत्री बनेंगे, विधायत बनेंगे, प्रधान भी बनेंगे, सभासत भी बनेंगे नहीं सोचा था मनी से सोधिया ने उस समय के फ्लेट की को जब्त किया जा रहा है, सीच किया जा रहा है और 2018 में जब इस पॉलिसी का कोई लेना देना नहीं था दुबारा 2020 में सरकार मनी सरकार ही नहीं मनी थी उस वक्त 65 लाख रुपे में ये फ्लैट अपने जीवन भर की गाड़ी कमाई से जो उन्होंने पत्रकार के रूप में मनिश्य सौधिया जीने और विधायत मंत्री के रूप में जो उन्होंने जिन्दगी की गाड़ी कमाई का पैसा अपने पास एकठा किया हुआ था उस से पांच लाख रुपे का फ्लैट 65 लाख रुपे का फ्लैट और 11 लाख रुपे बैंक अकार रुपे ये कुल संपत्ती है 81 लाख रुपे की और ये मज़ेदार बात ये है मुझे तो हसी आ रहे है और मैं समझता हूँ कि भारत के इतिहास में अगर पूछा जाएगा कि E.D. का सबसे हास स्यासपद और मजाकिया केस बताओ तो लोग कहेंगे मनीज सिसोदिया का केस अब आप देखिए ये है इनका चुनावी एफिडेविट ये चुनाव कब लड़े मनीज सिसोदिया जी 2020 में लड़े बिधान सबा का चुनाव लड़े और जब बिधान सबा का चुनाव लड़े तो उस election एफिडेविट में भी इसको घोशित किया है अपने चुनावी सपत्पत्र में पांच लाख रुपए की प्रापर्टी और 65 लाख रुपए की प्रापर्टी की घोशना किये उन्होंने तो बताओ ये भ्यास्टाचार कहां से हो गया और इसका शराब मीती से क्या लेना देना है ये तो 2020 के चुनाव में ही पॉलिसी तो बनी 2022 में दो साल के बाद तक तो चुनाव रहे थे सरकार भी नहीं बनी थी तो मतलब क्या कर रही है एडी क्यों अपना मजाग उड़वा रही है क्यों अपने आपको मजाग बना रही है मैं मोदी जी से एक ही चीज कहना चाहता हूँ नरेंद्र मोदी जी भले ही आपने आठ सरकारें पिछले नाव साल में तोड़ तोड़ के बनाई है भले ही हर राज्य में आपने विधायकों की खरीद फरुक्त करके सरकार को गिरा के मंत्री मुख्य मंत्री और खोका खोका का लालज दे के विधायकों को तोड़ा है लेकिन मैं आपको सीधे सब्दों में बताना चाहता हूँ दिल्ली में आपको सफलता नहीं मिलने वाली पंजाब में आपको सफलता नहीं मिलने वाली आम आदमी पार्टी पर आपको सफलता नहीं मिलने वाली इसलिए निरथत प्रयास मत करो मोधी जी हवा में तीर मत चलाओ कुछ हासिल होने वाला ने यहां बहुत कोशिस कर लिया आप ले हमारे 45-45 विकर विधायकों पर फर्जी मुकदमे किये आपने जेल में डाला मनिस्य सौधिया को जेल में डाला सतेन जैन को जेल में डाला 36 किलो मजन कम हो गया सतेन जैन का बहुत तोडने की कोशिस की लेकिन कोई तूटा नहीं आमादमी पार्टी का सिपाही अर्विंद केजरिवाल का कोई सिपाही नहीं तूटा लेकिन नरेंद्र मोदी जी आपका चेहरा पुरे देश के सामने बेनकाब हुआ है एक तरफ हजारों करोर की लूट करने वाले अर्वों की लूट करने वाले महारास्टा में अजीत पवार है जिनको आप उकमुख्य मंत्री बनाते है हजारों सैक्रों करोर की लूट करने वाले छगन बुजबल है जिनको आप मंत्री बनाने का काम करते है सैक्रों करोर की लूट करने वाले हसन मुस्रिफ हैं जिनको आप मंत्री बनाने का काम करते हैं और दूसरी तरफ मनिस्स सौधिया जो दिली के लाखों बच्चों को अच्छी सिछा देने का काम करते हैं उस मनिस्स सौधिया को आप जेल में डालते हैं सतेन जैन जो दिली के लोगों को अच्छा स्वास्थ देने का काम करते हैं, उनको आप जेल में डालते हैं, तो पूरा देश आपका असली चेहरा देख रहा है, और समय आने पर लोग आपको जवाब देगे, ये कारवाई भरस्टाचाल के खिलाफ नहीं है, ये कारवाई सिर की आपसे गुजारिस है, कि अगर इसको बचाना चाहते हैं, तो निस्मल दस्तव को सब्सक्राइब करने के लिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन को दवाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दवाएं, निस्मल दस्तव को बचाने के लिए बहुत जरूरी है, कि हर ख़बर क शेर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें